नमस्कार बच्चों, आज के इस वीडियो में हम पावर BJT के आउटपुट कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में समझेंगे। पिछले वीडियो में मैंने आपको पावर BJT का इनपुट कैरेक्टरिस्टिक्स समझाया था, जहां हमने base current as well as base emitter voltage के कैरेक्टरिस्टिक्स को देखा था, कैसे हमने देखा वहां पे कर्व लीनियर ड्रॉ हो रहा है। आइए अब हम एनपीएन Power Transistor के आउटपुट कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में समझते हैं। सेम डायग्राम हम यूज करेंगे बेसिकली, जहां पे हमने एनपीएन ट्रांजिस्टर लिया और इन तीनों टर्मिनल को हमने बायसिंग कर दिया। एमीटर, कलेक्टर यानी एन और एन रीजन को हमने वोल्टेज वीसीसी से बायसिंग किया। Similarly base as well as emitter region को हमने वीबी वोल्टेज से बायसिंग किया। करंट की वैल्यू को लिमिट करने के लिए मैंने आरबी रेसिस्टेंस लगाया, आईबी करंट को लिमिट करने के लिए आरसी रेसिस्टेंस लगाया, आईसी करंट यानी कलेक्टर करंट को लिमिट करने के लिए। बच्चों ये एक एनपीएन ट्रांजिस्टर है, इसलिए क्योंकि यहाँ से एमीटर टर्मिनल से करंट की जो डायरेक्शन है वो आउटवर्ड है। तो आइए अब हम इसी डायग्राम को बायसिंग को यूज करके एनपीएन ट्रांजिस्टर के आउटपुट कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में समझते हैं। तो बच्चों इस पिक्चर को आप देख के समझ सकते हैं कि जब भी हम collector current as well as collector emitter voltage के बीच में कर्व ड्रॉ करेंगे, that curve will be called output characteristics of any transistor. आप यहाँ पे देखेंगे कि इनिशियल केस में जब मैंने आईबी का करंट जीरो रखा, यानी बेस से मैंने कोई एक्साइटेशन नहीं दिया, क्योंकि यहाँ जब हम डिवाइस को कंट्रोल करना होता है, टर्न ऑन करना होता है, तो बेस करंट एक एक्टिव रोल प्ले करता है। और ये रीजन है कि ट्रांजिस्टर के अंदर जो बेस टर्मिनल होता है that is called control terminal. बच्चों आप यहाँ समझ पाएंगे कि जब हमने बेस करंट की वैल्यू जीरो रखी है, उस कंडीशन में बहुत स्मॉल लीकेज करंट मुझे मिल रहा है कलेक्टर करंट के फॉर्म में, और वो मोड कहलाता है कट ऑफ मोड। मैं यहाँ फिर से रिकॉल करूंगा, कट ऑफ मोड का मतलब होता है टर्न ऑफ मोड। इस मोड में मेरे डिवाइस टर्न ऑफ रहता है। तो जब हम कलेक्टर करंट की वैल्यू बहुत स्मॉल पा रहे हैं, जब लीकेज करंट की वैल्यू बहुत ही स्मॉल है, और उस कंडीशन में मैं कलेक्टर और एमीटर की वोल्टेज की वैल्यू बढ़ा रहा हूं, मेरा डिवाइस एग्जैक्टली टर्न ऑन अभी तक नहीं हुआ, that mode is called cut off mode. बच्चों धीरे धीरे मैंने बेस करंट की वैल्यू बढ़ाने के चालू की, मींस यहाँ आई बी वन है not equal to zero, not equal to zero मतलब इसकी वैल्यू अब मैं बढ़ा रहा हूँ। जैसे जैसे मैं आई बी वन की वैल्यू बढ़ा रहा हूँ, स्वाभाविक है मेरा जो कलेक्टर करंट का जो मैग्नीट्यूड है वो भी टाइम के साथ इंक्रीज हो रहा है। अब आप देख रहे हैं आई बी वन की वैल्यू, आई बी टू की वैल्यू, आई बी थ्री की वैल्यू, आई बी फोर की वैल्यू। अगर एक कंपैरेटिव एनालिसिस करूँ तो मैं बोल सकता हूँ कि सबसे ज्यादा वैल्यू है यहाँ पे आई बी फोर की, उससे छोटी वैल्यू है आई बी थ्री, सिमिलरली उससे छोटी वैल्यू जो है वो आई बी टू और फिर उसके बाद आई बी वन। मीन्स जैसे जैसे मैं बेस करंट की वैल्यू बढ़ाते जा रहा हूँ, वैसे वैसे मेरा कलेक्टर करंट इंक्रीज होते जा रहा है।
अब बच्चों एक दूसरा यहाँ पे कंडीशन हम समझते हैं कि अगर मैंने बेस करंट की वैल्यू बढ़ाई नहीं होती तो क्या मेरा डिवाइस ऑन होता? तो मेरा डिवाइस ऑन तो होता लेकिन वो ब्रेकडाउन मोड में चला जाता। मीन्स मैं कलेक्टर बेस की वोल्टेज बढ़ाते जाते एक ऐसा सिचुएशन आता कि जहाँ पे मेरा डिवाइस ब्रेकडाउन मोड में चला जाता और इस ब्रेकडाउन वोल्टेज पे मेरा डिवाइस टर्न ऑन नहीं बल्कि डैमेज ही हो जाता। इसीलिए हम बेस करंट को यूज करते हैं एज ए कंट्रोलिंग पर्पज से, ताकि मैं अपने डिवाइस को इफेक्टिवली टर्न ऑन कर सकूं। अब बच्चों यहाँ पे हम डिफरेंट मोड्स ऑफ ऑपरेशन को भी समझ लेते हैं कि कैसे आउटपुट कैरेक्टरिस्टिक्स में सैचुरेशन रीजन डिस्कस करते हैं। तो बच्चों यहाँ आप देख रहे होंगे कि जब हमने आईसी और वीसीई को ड्रॉ करा तो यहाँ इनिशियल जो कर्व है वो स्ट्रेट लाइन है। इस मोड में ये जो रीजन है that region is called saturation region. यहाँ दो प्रकार के सैचुरेशन की हम बात करेंगे, अगर बहुत लाइटली डोपिंग होगी या नॉर्मल डोपिंग होगी तो सैचुरेशन रीजन अलग होगा, और बहुत अगर डोपिंग कंसंट्रेशन बढ़ा दो तो सैचुरेशन जो रीजन होगा वो डिफरेंट हो जाएगा। और इसलिए यहाँ मैंने दो सैचुरेशन की बात करी है, hard saturation as well as quasi saturation. अब बच्चों हम थर्ड कंडीशन की बात करते हैं। थर्ड कंडीशन में हमारा डिवाइस ऑन मोड में रहता है, ऑपरेट होता है, and that mode is called active mode. तो बच्चों इस तरीके से हमने आईसी और वीसीई का एक कैरेक्टरिस्टिक्स ड्रॉ किया, that is called output characteristics. आप यहाँ पे देख सकते हैं कि कैसे मेरा डिवाइस के अंदर voltage to collector to emitter voltage increase होता है, जिसके बाद मेरा डिवाइस ब्रेकडाउन मोड में चला जाता है और ये कंडीशन ब्रेकडाउन का है। तो जनरली हम किसी भी डिवाइस को इफेक्टिवली ऑन करने के लिए, टर्न ऑन करने के लिए, ऑपरेट करने के लिए ब्रेकडाउन को अवॉइड करते हैं। अब एक और इम्पोर्टेंट यहाँ पे क्वेश्चन हम डिस्कस कर लेते हैं बच्चों कि अगर मुझे कलेक्टर करंट को कैलकुलेट करना हो कि what is the value of collector current, तो हम कैसे कर्व यहाँ कैसे हम कैलकुलेट करेंगे। तो यहाँ पे बच्चों हम देख पा रहे हैं कि एक क्लोज सर्किट बन रहा है, वो क्लोज सर्किट में वोल्टेज वीसीसी है, रेसिस्टेंस की वैल्यू आरसी है और सिमिलरली बेस टू इमीटर का जो वोल्टेज है दैट इज कॉल्ड वीबी। और इन क्लोज पाथ में मेरा करंट सर्कुलेटिंग करंट की वैल्यू है आईसी, तो मैं इस क्लोज सर्किट में मैं आराम से किरचॉफ्स का वोल्टेज लॉ अप्लाई कर सकता हूं। तो मैं यहाँ किरचॉफ्स का वोल्टेज लॉ अप्लाई कर रहा हूं बच्चों। किरचॉफ्स के वोल्टेज लॉ के बारे में आप ऑलरेडी जानते हैं कि summation of total voltage equal to summation of their voltage drop या फिर sum of total voltage equal to zero. तो मैं यहाँ सबसे पहले ड्रॉप की बात कर लेता हूँ। करंट की वैल्यू है आई सी और रेसिस्टेंस की वैल्यू है आरसी, तो यहाँ वोल्टेज का ड्रॉप हो गया आईसी इंटू आरसी। सिमिलरली मेरे पास दो वोल्टेज है, जिस डायरेक्शन में मैंने करंट को फ्लो कराया, आप ऑलरेडी इसके बारे में जानते हैं, तो मैं यहाँ बहुत ज़्यादा डिस्कशन नहीं करूंगा बच्चों। तो यहाँ पे वोल्टेज वीसीसी पॉजिटिव हो गया और सिमिलरली जो वोल्टेज बीबी है वो नेगेटिव हो गया। तो आप यहाँ तो आप यहाँ पे कैलकुलेट कर सकते हैं बच्चों कि what is the value of IC. तो आईसी की जो वैल्यू होगी VCC minus VBE divided by जो रेसिस्टेंस होगा आरसी। इसकी यूनिट किसमें होगी बच्चों, तो एम्पियर में। तो इस तरीके से बच्चों हमने आईसी करंट की वैल्यू कैलकुलेट की। तो आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे कि मुझे कलेक्टर में करंट की वैल्यू कितनी चाहिए वो इन पैरामीटर्स पे डिपेंड करेगा। रेसिस्टेंस की वैल्यू मैंने क्या रखा, सिमिलरली कलेक्टर की वैल्यू, कलेक्टर के वोल्टेज की वैल्यू क्या रखी, मीन्स जब मैंने कलेक्टर और एमीटर को बायस करा तो वोल्टेज की वैल्यू क्या रखी, और जब मैंने बेस और एमीटर को बायस करा तो कलेक्टर वोल्टेज की वैल्यू क्या रखी। तो इस तरीके से बच्चों यहाँ हमने आउटपुट कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में डिस्कशन कर लिया। तो that's all about this video, thank you so much.